हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी। Apna Bharat Apni Virasat में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज हम चल रहे हैं अजमेर जिले के सुरसुरा गांव। सुरसुरा गांव का बहुत ही महत्वपूर्ण स्थान है। यहाँ पर वीर Tejaji महाराज का मेला भरता है। दोस्तों यहाँ पर वीर Tejaji महाराज की निर्वाण स्थली है। यहीं पर Tejaji महाराज को सांप ने डसा था, नाग देवता ने यहीं पर डसा था Tejaji महाराज को। और भाद्रपद महीने की दशमी को वीर Tejaji महाराज का यहाँ बहुत बड़ा मेला लगता है। तो दोस्तों चलिए चलते हैं सुरसुरा।
दोस्तों, Tejaji राजस्थान के लोक देवता के रूप में पूजे जाते हैं। वीर Tejaji का ससुराल सुरसुरा के पास पनेर गांव में था। वह अपनी पत्नी पेमल को लेने के लिए ससुराल आए हुए थे। इसी दौरान उनकी मुलाकात लाछा गुजरी नामक महिला से हुई। लाछा Tejaji की पत्नी पेमल की सहेली थी। लाछा गुजरी की गाय लुटेरे ले गए थे। वह अपनी गायों की रक्षा के लिए Tejaji से मदद मांगने आई थी। वीर Tejaji गायें छुड़ाने के लिए निकल पड़े। रास्ते में आग में जलता हुआ एक सांप मिला, जिसे Tejaji ने बचाया। लेकिन सांप अपना जोड़ा बिछुड़ने से दुखी था और वह मरना चाहता था, इसलिए उसने डसने के लिए फुफकारा। वीर Tejaji ने वचन दिया कि पहले मैं लाछा की गायें छुड़ा लाऊं, फिर आप मुझे डस लेना। नाग देवता से उन्होंने विनती की। लुटेरों से युद्ध में Tejaji गंभीर रूप से घायल हो गए। उनका शरीर जगह जगह से लहूलुहान हो गया। लेकिन Tejaji महाराज ने अपना वचन पूरा करने के लिए नाग देवता के पास पहुंचे, लेकिन नाग देवता ने उन्हें डसने से मना कर दिया, क्योंकि उनका शरीर कहीं से भी सही दिख नहीं रहा था, सब जगह से घायल था, खून से लथपथ था। इस वजह से Tejaji महाराज ने अपने जीभ पर नाग देवता को डसवाया और इस प्रकार अपना वचन निभाया। भाद्रपद शुक्ल संवत 1160 को उनका निर्वाण हो गया। यह देख पेमल उनकी पत्नी भी सती हो गई। इसी के बाद से राजस्थान के लोकरंग में Tejaji की मान्यता हो गई। गायों की रक्षा के देवता के रूप में उन्हें लोक देवता के रूप में बहुत मान्यता मिली। ग्राम देवता और लोक देवता के रूप में उन्हें पूजा जाता है। नागों का देवता भी माना जाता है। नाग देवता ने उन्हें वरदान दिया था कि जो भी व्यक्ति को कोई सांप काटेगा वो आपके थान पर लाने से ठीक हो जाएगा, जो आज भी ऐसा माना जाता है और ठीक भी होते हैं लोग। तो दोस्तों, ये थी Tejaji महाराज की कहानी सुरसुरा गांव की।
तो दोस्तों Tejaji महाराज का यह वीडियो आपको अगर पसंद आया तो इसको लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। Thank you दोस्तों। ऐसे।